आपका PSA high आया था और आपने बायोप्सी कराई है और उसमें prostate cancer आया है। prostate cancer की रिपोर्ट पे लिखा हुआ है कि आपका Gleason Score 6 है या Gleason 7 है या Gleason 8 है, Gleason 9 है, Gleason 10 है। Gleason score दिया हुआ है prostate cancer का। तो ये Gleason score का क्या मतलब है? मैं doctor Ashish Sabharwal, prostate cancer specialist और robotic surgeon, New Delhi India से आज आपको Gleason स्कोरिंग के बारे में फुल इन्फॉर्मेशन दूंगा। ये Gleason score क्या होता है, इसका क्या significance है और आगे क्या करना चाहिए अगर Gleason score cancer आए तो। सबसे पहले तो हम समझते हैं कि Gleason score होता क्या है। आपको समझना चाहिए कि जो कैंसर होता है वो नॉर्मल सेल से थोड़ा डिफरेंट होता है। तो आप मान लीजिए ये नॉर्मल सेल है प्रोस्टेट का और जो कैंसर सेल है वो थोड़ा डिफरेंट होगा। तो वो ऐसे भी हो सकता है, ऐसे भी हो सकता है और बिल्कुल ही डिफरेंट भी हो सकता है। तो जो सेल्स थोड़े से डिफरेंट होते हैं उसे Gleason 3 बोलते हैं, जो सेल्स थोड़े ज़्यादा डिफरेंट होते हैं उसको 4 बोलते हैं और जो बहुत डिफरेंट होते हैं उसको 5 बोलते हैं। नॉर्मली 12 कोर लेते हैं, 12 पीस लेते हैं प्रोस्टेट में से जिसकी टेस्टिंग करते हैं और उनमें से जो दो मोस्ट कॉमनली अकरिंग Gleason आते हैं उनकी स्कोरिंग करते हैं और वो उसका फाइनल रिजल्ट बोलते हैं। मतलब कि अगर किसी का सिर्फ 3 कैंसर है पूरी बायोप्सी में तो उसको 3 + 3 बोलते हैं। अगर किसी का 3 और 4 होएगा तो उसे 3 + 4 बोलेंगे। अगर 3 और 5 होएगा तो उसको 3 + 5 बोलते हैं। अगर सिर्फ 4 होएगा तो 4 + 4 बोलते हैं। अगर 4 और 5 होएगा तो 4 + 5 बोलते हैं और या तो अगर सिर्फ 5 है तो उसको 5 + 5 बोलते हैं। तो ये हो गया 6, 7, 8, 8, 9 और 10। तो जो Gleason होता है वो Gleason 6 से लेके 10 तक हो सकता है। Gleason और PSA में ये फ़र्क है कि जो PSA है वो तो 0 से लेके 1000, 2000 कितना भी हो सकता है, लेकिन जो Gleason है वो सिर्फ 6 से लेके 10 तक ही होता है। अगर किसी का कैंसर है वो Gleason 6 हो सकता है या मैक्सिमम 10 तक हो सकता है। तो हमारे को पता चल गया है कि Gleason score होता क्या है। अब इस Gleason score का significance क्या है? इसका significance ये है, जो Gleason score है उससे हमें पता चलता है कि कैंसर कितना अग्रेसिव है, इसकी ग्रेडिंग क्या है। आपका कैंसर तो आ गया है, क्या ये लो ग्रेड कैंसर है कि हाई ग्रेड कैंसर है? तो जो Gleason 6 होता है वो लो ग्रेड कैंसर होता है और Gleason 10 जो होता है वो हाईएस्ट ग्रेड कैंसर होता है। इसकी ग्रेडिंग डी एमिको क्लासिफिकेशन होती है, आपको मैं वो समझाता हूँ क्या होती है। तो जो डी एमिगो क्लासिफिकेशन है इसके अंदर पेशेंट का हम PSA कंसिडर करते हैं और Gleason कंसिडर करते हैं और कैंसर को लो रिस्क मानते हैं या इंटरमीडिएट रिस्क मानते हैं या हाई रिस्क मानते हैं। और ये रिस्क किस बेसिस पे होता है कि अगर किसी का लो रिस्क कैंसर है तो इसमें कम चांसेस हैं कि वो मेटास्टेटिक डिजीज़ होए, मतलब कैंसर फैल जाए। दूसरा, कम चांसेस हैं कि ये रिकरेंस होएगी इस कैंसर की, एक बार ट्रीटमेंट हो गया तो वो फुल ट्रीटमेंट हो जाएगा। और तीसरा, कैंसर की वजह से मरने के कम चांसेस होते हैं, तो इसकी मोर्टेलिटी लो होती है।
जबकि हाई रिस्क कैंसर है, उसके स्प्रेड होने के चांसेस ज़्यादा हैं, उसके जो भी ट्रीटमेंट करेंगे वापस आने का ज़्यादा रिस्क है, और तीसरा इस कैंसर की वजह से मरने का भी ज़्यादा चांसेस हैं। और ये जो डी एम को क्लासिफिकेशन है, इसमें सिर्फ gleason ही नहीं होता, PSA भी होता है। तो अगर किसी का PSA 10 से कम है या 10 से 20 है या 20 से ज़्यादा है, इस पर क्लासिफिकेशन होती है। अगर 10 से कम है तो लो रिस्क, इंटरमीडिएट रिस्क में 10 से 20, और अगर PSA 20 से ज़्यादा है तो वो हाई रिस्क कैंसर में माना जाता है। जो gleason है, अगर किसी का 6 होगा तो वो लो रिस्क होता है, अगर 7 होता है तो वो इंटरमीडिएट रिस्क होता है, और 8, 9 और 10 जो है वो हाई रिस्क कैंसर्स हैं। मतलब ये अग्रेसिव कैंसर होते हैं, इसकी वजह से कैंसर स्प्रेड कर सकता है, मेटास्टेसिस हो सकता है, जो भी आप ट्रीटमेंट कराओगे रिकरेंस ज़्यादा हो सकती है, और तीसरा इन कैंसर से आप मर भी सकते हो। तो ऐसे कैंसर अगर आते हैं 8, 9, 10 या इंटरमीडिएट 7, ये सब अग्रेसिव कैंसर्स होते हैं, इसमें अग्रेसिव ट्रीटमेंट करना चाहिए। अब अगर आपका बायोप्सी में कोई भी gleason का कैंसर आया 6, 7, 8, 9, 10, ये तो ग्रेडिंग होती है कि कितना अग्रेसिव कैंसर है, लेकिन इससे ये नहीं पता चलता कि कैंसर कितना फैला है। तो आपका एक बार कैंसर डायग्नोस हो गया तो सबसे पहले आपको पेट स्कैन करना चाहिए, एमआरआई करना चाहिए। इससे एग्जैक्टली स्टेजिंग पता चलती है कैंसर सिर्फ प्रोस्टेट के अंदर है कि कहीं बॉडी में अदर पार्ट्स में भी फैला भी है कि नहीं है। और इन सब चीज़ों के बाद ही ट्रीटमेंट प्लानिंग हो सकती है कि इसमें कौन सा स्टेज का कैंसर है, कौन सी ग्रेड का कैंसर और क्या ट्रीटमेंट करनी है। अगर आपको भी prostate cancer आया है बायोप्सी में और अभी आप कंफ्यूज हैं कि आगे क्या करना चाहिए और आप एक सेकेंड ओपिनियन लेना चाहते हैं, तो आप मेरे को email कर सकते हैं या WhatsApp कर सकते हैं। मेरा email एड्रेस और WhatsApp नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। धन्यवाद।